जय हिंद दोस्तों, तो आप सब कैसे हो? I hope आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं AOC नई वैकेंसी 2024, यानी कि army ordnance corps ministry of defence recruitment 2024। इसका कितनी पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आने वाला है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया और अच्छी अपडेट है, बहुत ही जल्द भाई इसका रिक्रूटमेंट आने वाला है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं कि कौन कौन सी पोस्ट पर इसका रिक्रूटमेंट आने वाला है। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आप टेंथ पास है, ठीक है, भारत के किसी भी राज्य से आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक टेंथ पास होना ज़रूरी है आप लोगों को, ठीक है दोस्तों। कौन कौन सी पोस्ट पर आप लोगों का रिक्रूटमेंट रहने वाला है पूरी डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। और आप लोगों का ये जो वैकेंसी है, ये रीजन वाइज वैकेंसी रहता है, ठीक है। ईस्टर्न रीजन में कितना वैकेंसी आता है, वेस्टर्न में कितना आता है, ठीक है, नॉर्थन में कितना आता है, और ईस्टर्न रीजन में कौन कौन सा स्टेट आता है उसका वैकेंसी दिया जाता है, ठीक है दोस्तों। और आप चाहो तो किसी भी रीजन में आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अच्छी वैकेंसी है भाई, इसके आगे army भी कुछ नहीं है, ठीक है। यानी कि पूरी फैसिलिटी मिलती है, कैंटीन कार्ड, ठीक है, सब कुछ आप लोगों को फैसिलिटी दिया जाता है army AOC, ठीक है। आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स है ये, AOC है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है, ठीक है दोस्तों। बड़ी अच्छी जॉब है, अच्छी इसमें सैलरी भी है, ठीक है। जिसमें दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कौन कौन सी पोस्ट पर ये जो फॉर्म आता है। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, सिटीजन ऑफ इंडिया, ठीक है, भारत के किसी भी सिटीजन, सिटीजन आप भारत के किसी भी राज्य से आप लोग फॉर्म भर सकते हैं इस फॉर्म को, ठीक है, चाहे नेपाल है चाहे भूटान है, फॉर्म भर सकेंगे आप लोग, ठीक है दोस्तों। और एज लिमिट की मैं आप लोगों को बता दूं, 18 से 25 ईयर तक ट्रेडमैन में एज क्राइटेरिया रहता है और फायरमैन में, यानी कि दो पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आता है इसका, ट्रेडमैन मेट और फायरमैन, ठीक है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना और हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लेना, ठीक है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन है। पहले पहली बार चैनल पर विजिट करें तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है दोस्तों। और 18 से 25 ईयर तक इसका एज रहता है और अदर देन 5 साल का एससी को छूट दिया जाता है। जो एससी का एज है, एससी एसटी का जो एज है वो 30 ईयर तक रहता है, ठीक है। फायरमैन में भी 30 ईयर तक एससी एसटी का एज रहता है और ओबीसी का जो एज है वो 25 ईयर तक रहता है, ठीक है दोस्तों, याद रखना। फिर भाई लोग कमेंट करते हैं कि भाई क्या है हमारा एज क्राइटेरिया क्या है, कब से कब तक ऑनलाइन होगा, ठीक है। और दोस्तों मैं आप लोगों को बताऊँ ट्रेडमैन का जो क्या है, ट्रेडमैन में फॉर्म अप्लाई करने के ओनली टेंथ पास हो आप लोगों को होना ज़रूरी है। भारत के किसी भी राज्य से आप लोगों ने टेंथ पास किया होगा तो आप लोग फॉर्म भर पाएंगे, ठीक है। डिजायरेबल अगर आपके पास है आईटीआई ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट कुछ है तो लगा देना, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं। फायरमैन में भी ओनली टेंथ पास होना ज़रूरी है, ठीक है, और कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी परेशानी नहीं आएगा, ठीक है। 21 दिन इसके फॉर्म भरे जाते हैं, आप लोग देख सकते हैं। इसकी ऑफिशियल साइट ये है, इसकी ऑफिशियल साइट पर विजिट करके आप लोग फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। अभी तक बात करें तो भाई मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि इसके फॉर्म वैकेंसी आ गया है, ठीक है। वैकेंसी को लेकर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, काफ़ी ज़्यादा लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई इसका वैकेंसी कब आएगा, कौन कौन सी पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आएगा। ट्रेडमैन मेट की पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आएगा, फायरमैन की पोस्ट पर रिक्रूटमेंट आएगा और क्लर्क की पोस्ट पर भी रिक्रूटमेंट आएगा, ठीक है दोस्तों। एस सी एस टी को 5 ईयर का छूट मैंने बता दिया, ओबीसी को 3 ईयर का छूट, ठीक है। पी डब्ल्यू डी अनरिजर्व को भी छूट दिया जाता है, अन्य ई एक्स सर्विसमैन द्वारा भी छूट दिया जाता है, ठीक है। AOC में अच्छी खासी वैकेंसी है AOC का, ठीक है, और वैकेंसी खाली है इन लोगों का भाई ज्वाइनिंग भी हो गया है, ठीक है दोस्तों।
अब नई वैकेंसी आने वाला है बहुत ही जल्द, आप लोग देख सकते हैं। यानी कि इसमें, इस भर्ती में आप लोग अगर आवेदन करोगे तो सबसे पहले आप लोगों का रिटन एग्ज़ाम होगा, ठीक है, रिटन एग्ज़ाम होगा। फिर उसके बाद देन आप लोगों का फिजिकल एंड्योरेंस टेस्ट करवाया जाएगा, यानी कि ट्रेडमैन मेट में 1500 मीटर रनिंग करवाया जाएगा, जिसमें कि आप लोगों का छः मिनट का टाइम दिया जाएगा आप लोगों को, और 50 के जी आप लोगों को वेट उठाना है 200 मीटर ट्रायल के लिए। ये सब आप लोगों को क्वालिफाई करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं फायरमैन का क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहता है। फायरमैन का सोलह सौ मीटर रनिंग होता है, ठीक है, सोलह सौ मीटर रनिंग होता है, जिसमें कि छः मिनट का टाइम दिया जाता है, ठीक है दोस्तों। और आप लोगों को मैं बता दूं तिरसठ तिरसठ पॉइंट पाँच के जी वेट उठाना पड़ता है फायरमैन के लिए, ठीक है, लिफ्टिंग करना पड़ता है, ठीक है। या ये आप लोग देख सकते हैं, hands and feet both feet long jump, ठीक है, एक सौ तिरासी मीटर आप लोगों को डिस्टेंस छियानवे सेकेंड में क्वालिफाई करना है, ठीक है। और इसका आप लोग सिलेबस भी देख सकते हैं। रिटन एग्जाम होता है, जीरो पॉइंट पच्चीस का नेगेटिव मार्किंग भी इसमें रहता है, O M R sheet written exam होता है, आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। जनरल इंटेलिजेंस पचास नंबर का होता है, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड पच्चीस नंबर का, जनरल इंग्लिश पच्चीस का, और जनरल अवेयरनेस भी पचास नंबर का आता है, जिसमें टोटल डेढ़ सौ नंबर का एग्ज़ाम होता है। दो घंटे का आप लोगों को मैक्सिमम टाइम दिया जाता है। मैट्रिक लेवल, दसवीं के लेवल का पेपर आता है, ज़्यादा हार्ड नहीं आता है, ठीक है। जीरो पॉइंट पच्चीस का नेगेटिव मार्किंग रहता है। तो इसके वैकेंसी का अगर लेके बात करें तो भाई वैकेंसी इसका बहुत ही जल्द आने वाला है, ठीक है। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूँ, ये जो नोटिस आप लोग देख रहे होगे भाई, ये नोटिफिकेशन दो हज़ार तेईस का है, ठीक है। तेईस के अकॉर्डिंगली मैं आप लोगों को मोटिवेट कर रहा हूँ, ठीक है। मेरा जो बॉडी वीडियो होता है वो मोटिवेट के अकॉर्डिंगली होता है कि आप लोगों का वैकेंसी कब तक आ सकता है, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं पिछली बार जो वैकेंसी आया था वो कितना वैकेंसी रहा था, यूआर का ट्रेडमैन में पाँच सौ आठ था और फायरमैन का दो सौ बाईस, यानी कि सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी है वो ट्रेडमैन मेट में ही रहता है, ठीक है। तो अच्छी खासी इसमें वैकेंसी आती है, इस बार भी बहुत ही जल्द इसका वैकेंसी आएगा। और मैं आप लोगों को बता दूं इसका पे स्केल भी देख सकते हैं, ठीक है। अठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ तक रहेगा और उन्नीस हज़ार सबसे ज़्यादा जो पे स्केल है वो फायरमैन में रहता है, ठीक है। कांस्टेबल रैंक का पोस्ट होता है फायरमैन, और ट्रेडमैन ट्रेडमेट में ही आ जाता है, ठीक है, मजदूरी के लिए काम पर ही आ जाता है। तो अच्छा वैकेंसी है, फैसिलिटी आपको सब कुछ मिलता है, अच्छी वैकेंसी है। तो इसका वैकेंसी बहुत ही जल्द आने वाला है, जब भी इसका वैकेंसी आएगा इन्फॉर्मेशन हम आपको प्रोवाइड करवा देंगे। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं इसका वैकेंसी दो हज़ार चौबीस में कंफर्म आएगा, वैकेंसी बहुत खाली है ए ओ सी यानी कि ऑर्डिनेंस कॉर्प्स में, ठीक है दोस्तों। तो जब भी इसका इन्फॉर्मेशन आएगा हम आपको ज़रूर इन्फॉर्म करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, फिर मिलेंगे आगे नेक्स्ट वीडियो में।